डोनेट कार्ट और प्रोजेक्ट अर्थ के साथ जुड़कर कोविड से गुजरे हुए अनक्लेम्ड बॉडीज का डिग्निफाइड क्रिमेशन करने में मदद कीजिए। डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाकर डोनेट कार्ट पे अभी डोनेट करें।
दिल्ली के बेहद संवेदनशील इलाके में मौजूद israeli embassy से महज कुछ ही दूरी पर 29 जनवरी को एक आईडी धमाका हुआ था। अब उसी आईडी धमाके का सीसीटीवी फुटेज एक नहीं बल्कि तीन तीन सीसीटीवी फुटेज आज तक के हाथ लगे हैं, जिसमें दो संदिग्ध आईईडी प्लांट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद दोनों संदिग्ध ऑटो से कहीं फरार हो जाते हैं। पाँच महीने हो चुके हैं। पहले इस मामले की जांच दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल ने की थी, अब फिलहाल इस मामले की जांच NIA कर रही है, लेकिन दोनों संदिग्धों का अभी तक कोई पता नहीं चल पाया है। शायद यही वजह है कि बाकायदा जो राष्ट्रीय जांच एजेंसी है, NIA है, उसने संदिग्धों का पता बताने वाले को 10 लाख रुपया इनाम देने का ऐलान किया है। आपको बता दें कि स्पेशल सेल ने शुरुआत में इस पूरे मामले की जांच की थी। israeli embassy के आसपास के कई सीसीटीवी फुटेज खंगाले गए थे, जिसके बाद सीसीटीवी हाथ लगे थे। इसमें दो जो संदिग्ध हैं, जिसमें एक ने अपने चेहरे पर नकाब डाला हुआ है, दूसरा एक जैकेट पहनकर आता है। पूरे इलाके की सीसीटीवी में दिखाई दे रहा है कि पूरे इलाके की रेकी करता है। उसके उसके एक संदिग्ध के हाथ में बाकायदा एक पैकेट होता है, उसमें आईईडी होता है। वो आईईडी वहां पर प्लांट करता है, उसके बाद ऑटो से बैठ बैठ कर कहीं फरार हो जाता है और जैसे ही वो फरार होता है कुछ देर बाद धमाका होता है और जांच एजेंसियों में हड़कंप मच जाता है। पाँच महीने हो चुके हैं, अभी भी इन संदिग्धों का कोई पता नहीं लगा पाई है जांच एजेंसियां।
हमारे देश में कई ऐसे जरूरतमंद लोग हैं जिनकी मदद की गुहार आपके कानों तक नहीं पहुंच पाती। न जाने ऐसे कितने बेबस और मजबूर लोग हैं जो पैसों की वजह से मजबूर हैं। आपकी थोड़ी सी मदद इनकी जिंदगी बदल सकती है, तो क्यों ना मदद के लिए हाथ बढ़ाएं। डोनेट करने या बाकी जानकारी के लिए नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन पर क्लिक करें।